हेलो एंड welcome, स्वागत है आप लोगों का। उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। क्या हाल है? मध्य प्रदेश की जनजातियों की हमारी ये सीरीज़ चल रही है और इस जनजातियों में आज जो इम्पोर्टेंट दो ट्राइब और हैं, एक सहरिया और एक भारिया है। इसके बाद फिर हम सारी जो जनजातियां हैं इन जनजातियों को एक साथ ले लेंगे, जिससे आपका बहुत सारा समय यहाँ पे ख़राब नहीं होना चाहिए। और उसके बाद सिर्फ 3 और 4 लेक्चर। मेरा मानना ये है कि इस वीक में मैं एनी how इस पूरी यूनिट को आपके सामने कंप्लीट कर दूं और मुझे बहुत खुशी होगी कि जो वादा मैंने आपसे किया था उस वादे को मैं यहाँ पे पूरा कर पाऊँगा। एटलीस्ट टाइम के साथ में वो आपका पूरा जो एक यूनिट है उस यूनिट को, और वो भी बहुत कम समय में। मतलब हमने 5-6 क्लासेस ली हैं, अभी 7वीं क्लासेस है और आज ट्यूसडे है, वेंसडे की हम लोग बात करें, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, अगले 4 दिन हमारे लिए बहुत कीमती होने वाले हैं। और उसके बाद फिर हम एक मैराथन सेशन भी आपको प्रोवाइड करा देंगे, तो आपका ठीक हो जाएगा। कल से हमारे पास थोड़ा सा मार्जिनल भी रहेगा टाइम को बड़ा करने का। अभी तो थोड़ी सी दिक्कतें हैं, 6:30 पे मेरी क्लास होती है, कल से हम इसको 1.5 घंटे कर पाएंगे, तब भी बहुत ईजिली आपका कवर हो जाएगा। ठीक है बच्चा पार्टी, चलिए तो शुरू करते हैं आज की कहानी को। जय हिंद, गुड इवनिंग सभी को, बहुत सारा ढेर सारा गुड इवनिंग। ठीक है भाई, चलो बच्चे, लेक्चर नंबर 7 है आपके पास और आज हमको बात करनी है भारिया और जो सहरिया जनजाति है, इस भारिया और सहरिया जनजाति को लेके। इससे पहले <coughs> बच्चे हमने जो पढ़ा है वो आपको गोंड ट्राइब के बारे में बताया था। गोंड ट्राइब से रिलेटेड सारी बातें हमने आपको सिखा दी थी, है ना, सब कुछ आपने यहाँ पे सीख लिया था और I hope कि इसमें आपको कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। अगर कोई भी दिक्कत आपकी रह गई हो तो हम उसको बाद में देख लेंगे, ठीक है। जैसे एक पॉइंट आपने पढ़ा होगा कि जो गोंड है, एक शब्द आपने जनरली देखा होगा कि ये अपने आप को बहुत फ्री और बहुत अच्छा यहाँ पे मानते हैं ना। आपको क्लासेस पसंद आ रही हैं? सबको पसंद आ रही हैं? ठीक है, मैं ऐसी उम्मीद कर रहा हूँ कि क्लासेस आपको बहुत अच्छे से पसंद आ रही होंगी। चलिए भाई, तो सहरिया और भारिया जनजाति को मुझे आपको पढ़ाना है और आज की इस कहानी को, आज के सफ़र को हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहला जो बच्चे हैं, प्लीज़ मुझे एक मिनट का समय दीजिएगा, sorry, allow me only 1 minute. ठीक है, थोड़ा सा आज हम कुछ नया नया फील कराते हैं आपको और फिर हम देखते हैं एक नया बोर्ड सिस्टम है। तो बच्चे आज हमको क्या पढ़ना है, हमको पढ़ना है आज भारिया और जो सहरिया जनजाति हैं, इन भारिया और सहरिया जनजाति को लेकर। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भारिया जनजाति की, जिसे आप लोग भारिया ट्राइब कहते हैं। तो बच्चे इनकी उत्पत्ति को लेके काफ़ी सारे मिथ हैं, काफ़ी सारी बातें हैं, इन बातों को आप थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहला जो इसका अर्थ निकाला जाता है बच्चे, वो निकाला जाता है कि बाहर ढोने वाला, भार ढोने वाला मतलब एक ऐसा समुदाय जो भार ढोता है। One who carry weight, one who carry weight, एक ऐसा व्यक्ति जिसके द्वारा वेट को कैरी किया जाता है, एक ऐसा समूह अपने आप को भारिया यहाँ पे कहते हैं। अगर आप इनके थोड़े से पौराणिक महत्व की बात करोगे, ऐतिहासिक कनेक्शन की अगर हम लोग बात करते हैं, तो बच्चे इनका जो ऐतिहासिक हिस्टोरिकल कनेक्शन है ये अपने आप को कनेक्ट करते हैं बच्चे किससे, जो पांडव्स हैं, इन पांडव से। इन पांडव से कैसे रिलेट करते हैं सर? तो पांडव से रिलेट करते हैं इस तरीके से। इनका मानना ये है कि जो अर्जुन हुआ करते थे, वीर धनुर्धर जिनको हम लोग अर्जुन कहते हैं, इन अर्जुन के द्वारा एक आर्क छोड़ा गया, एक बाण छोड़ा गया और इस बाण से इनकी उत्पत्ति, मतलब उस बाण से इनकी उत्पत्ति की शुरुआत यहाँ पे मानी जाती है। ठीक है, प्लीज इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। काफी सारे बच्चे इसको लेके परेशान होंगे, सर आप क्या बोल रहे हैं। हाँ बच्चे, ऐसा ही बोला जाता है कि इनके द्वारा एक बाण है, भीरू घास है ना, भूर घास, ये एक बाण का नाम है, एक आर्क जो है इसका नाम है और इससे इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। खैर हमें बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है। सर परेशान क्यों नहीं होना है? क्योंकि एक ऐसा समुदाय जो भार ढोता है, मतलब जो मजदूरी का काम यहाँ पे कर रहे होते हैं, हमने उनको भारिया बोला है। ठीक है बच्चे, जो मजदूरी का काम कर रहे हैं हमने उनको यहाँ पे भारिया बोला है। प्लीज इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना। अब अगर मैं इनके भौगोलिक वितरण की आपसे बात करता हूँ, जिसे हम लोग जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं बच्चे, तो इनका जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं, यहीं देख लेते हैं। जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन, भौगोलिक विस्तार की अगर हम बात करते हैं तो अब सारे प्यारे बच्चे तो इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं कि भारिया जनजाति कहाँ पाई जाती है बच्चे। तो भौगोलिक विस्तार की अगर हम लोग बात करें, आप इसमें एक पॉइंट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले आप बताएंगे कि जो दक्षिण मध्य प्रदेश है, सदर्न या south of MP, south of MP, दक्षिणी मध्य प्रदेश में इनका विस्तार है। सर अगर दक्षिणी मध्य प्रदेश में है तो दक्षिणी मध्य प्रदेश में कहाँ देखने को मिलेगा बच्चे? आप लोग कह सकते हैं जो सतपुड़ा मेकल श्रेणी है, सतपुड़ा मेकल रेंज है या सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में आपको देखने को मिलता है। और अगर आप जिलों की बात करते हैं बच्चे तो इनके लिए फेमस है। मैं एक प्लेस का नाम लिख रहा हूँ, पातालकोट। बच्चे पातालकोट जो है ना, पातालकोट एक जगह है, एक ऐसी जगह है जो काफ़ी गहरी है, काफ़ी गहरी आपको देखने को मिल जाती है, बहुत गहरी है और बहुत सक्रिय है, बहुत सक्रिय आपको देखने को मिल जाती है। ठीक है भाई, ध्यान रखना। तो पातालकोट फेमस है। पातालकोट किससे रिलेटेड है बच्चे, आप बताएंगे भारिया जनजाति से। पातालकोट कहाँ पड़ता है, आप बता देंगे पातालकोट पड़ता है छिंदवाड़ा जो जिला है, इस छिंदवाड़ा जिले में। और छिंदवाड़ा जिले में एक तहसील है तामिया, तो हमें याद रखना है पातालकोट, तामिया तहसील याद रखेंगे, छिंदवाड़ा जिला याद रखेंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब आपसे कोई पूछता है कि ये कहाँ पर सेंट्रलाइज है, जो आपका भारिया ट्राइब है, वेयर is centralise, तो we all can say that कि Tamia is the centralise region of Bharia tribe. Bharia कहाँ पर केंद्रीकृत है, आप बताएंगे तामिया में। तो बच्चे ये भौगोलिक विस्तार के बारे में आपको पता चल गया है, जियोग्राफिकल जो डिस्ट्रीब्यूशन है आपको पता चल चुका है। सबसे पहले हमने देखा कि भार ढोने के कारण, वन who carry wait, मतलब क्या है ये, they always work for labour, ये लेबर के तौर पर वर्क करते हैं। ठीक है, ये कैसे वर्क करते हैं, लेबर, ये एक मजदूर की तरह कार्य करते हैं, मजदूरी इनका काम होता है, क्योंकि बहुत गहरी जगह आपके पास रह रहे होते हैं तो वहाँ खेती करने की व्यवस्था तो होती नहीं है, तो मजदूरी का काम करते हैं, या इनके द्वारा एनिमल हस्बेंड्री की जाती है, या इनके द्वारा एनिमल हस्बेंड्री की जाती है, जैसे आप लोग पशुपालन यहाँ पे कहते हैं, एनिमल हस्बेंड्री। और फिर आप लोग कह सकते हैं कि जो फॉरेस्ट वेल्थ है, इस फॉरेस्ट वेल्थ पर भी ये डिपेंड करते हैं, वन उपज पर भी इनकी निर्भरता काफ़ी देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले हमने इनके बारे में जाना कि ये इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, फिर हमने इनका भौगोलिक विस्तार आपको बता दिया है। भौगोलिक विस्तार को एक बार बहुत अच्छे से आपको बता देते हैं मैप बनाकर। देखो प्यारे बच्चों, जैसे हमारा ये मध्य प्रदेश है, अब जब इस मध्य प्रदेश को देखोगे, और मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूँ कि please try to make map, और आने वाले कुछ दिनों में आप सबके लिए एक बहुत बेहतरीन सरप्राइज आने वाला है। मतलब एक ऐसा इनिशिएटिव, एक ऐसी कहानी जो शायद आप में से बहुत सारे बच्चों के गिले शिकवे को दूर कर सकती है। तो कुछ समय का बस वेट करें और फिर आप लोग देखेंगे। देखो बच्चे, ये वाला जो रीजन है ना, ये वाला रीजन, इस रीजन को हम नोटिफाई कर रहे हैं कि this is the region for Bharia tribe. ये है किसके लिए? भारिया ट्राइब के लिए। अब तो भारिया जनजाति कहाँ पाई जाती है sir? Where Bharia tribe is located? Bharia tribe located in south of MP. अब साउथ ऑफ एमपी में बच्चे आप लोग कह सकते हैं कि ये जो रीजन है ना, यहाँ सतपुड़ा रेंज है और यहाँ प्रॉपर सतपुड़ा रेंज है, प्रॉपर सतपुड़ा रेंज आपको देखने को मिल सकता है। हालांकि अगर सतपुड़ा नहीं आता है और फिर भी कुछ और आपसे पूछने की कोशिश करें तो बच्चे इसका जो ऊपरी हिस्सा है, आप सबको पता है कि नर्मदा रिफ्ट वैली के अंतर्गत आता है, तो हम इसको भी कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ जितने जिले हैं इन सभी जिलों में आपको देखने को मिल जाती है, चाहे भले आपके पास वो छिंदवाड़ा हो, हम लोग छिंदवाड़ा के साथ में जबलपुर की बात करते हैं, छिंदवाड़ा जबलपुर, है ना। हाँ बच्चे, ओनली सिर्फ और सिर्फ छिंदवाड़ा नहीं है, या काफ़ी सारी जिले आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर हम डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि छिंदवाड़ा टॉप पर है, छिंदवाड़ा टॉप पर है। और छिंदवाड़ा क्यों टॉप पर है सर? क्योंकि यहाँ पे तामिया में पाया जाता है। छिंदवाड़ा के साथ में आपका जो जबलपुर है, आप इस जबलपुर को भी साइड नहीं कर सकते। हमारा जो मंडला है, आप इस मंडला को भी साइड नहीं कर सकते। होशंगाबाद में भी कुछ ना कुछ आपको देखने को मिल ही जाते हैं। तो अब ऐसे पूछा जाए कि किस रीजन में नहीं पाई जाती, बच्चे नॉर्थ वाला जो रीजन है, नॉर्थ या ईस्ट वाला जो रीजन है, यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई। तो कहाँ है छिंदवाड़ा जबलपुर मेनली आपको देखने को मिल जाता है, मुख्यतः यहाँ पाया जाता है। मुख्यतः इनका जो फेमस प्लेस है, फेमस प्लेस अगर हम एक प्लेस की बात करते हैं, एक स्थान की बात करते हैं बच्चे, तो प्लेस आपको देखने को मिलेगा कौन सा बताइए? पातालकोट। पातालकोट, पातालकोट के बारे में कहते हैं एक ऐसी जगह है जहाँ सूरज की किरणें नहीं पहुँचती हैं। अगर आपसे कोई पूछता है कि तहसील कौन सी है, तो बच्चे तहसील है तामिया। तामिया तहसील तो वैसे भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। अब आपको यहाँ से कुछ चीज़ें और पता होना चाहिए बच्चे, क्या पता होना चाहिए? अगर आप MP GK को पढ़ते हैं तो we all know कि Chhindwara is the largest district in terms of area. Area के मामले में सबसे बड़ा ये राज्य यही है, जिला यही है, क्षेत्रफल के आधार पर आप सबको पता है। जब हम लोग छिंदवाड़ा की बात करते हैं तो यहाँ आपको जो है कि मसाला हम पार्क की बात करेंगे या एग्रो पार्क आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। और इसी के साथ में अभी रिसेंटली इसको डिवाइड करके एक डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे बनाया गया है which is known as Pandhurna. तो अब एक सवाल आपसे बन सकता है कि क्या पांडुरना में भी जो आपकी भारिया जनजाति पाई जाती है? यस सर, जो पांडुरना है ना बच्चे, यहाँ भी आपको भारिया ट्राइब देखने को मिल जाती है। तो प्लीज़ आपको अब पांडुरना भी लिखना है और पांडुरना कौन से नंबर का जिला बना है आपको पता होना चाहिए, ठीक है भाई। तो प्लीज़ आप इनको समझ सकते हैं, ये भारिया ट्राइब का जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, कहाँ पर भारिया ट्राइब पाई जाती है, ठीक है। हाँ, नर्मदापुरम, बिल्कुल होशंगाबाद को आप लोग नर्मदापुरम के नाम से यहाँ पे जानते हैं। हालांकि बच्चे हम अगर इनकी ओरिजिन की बात करते हैं, जो भारिया ट्राइब है इनके ओरिजिन की अगर आपसे कोई बात करेगा, ये इनका जो ओरिजिन है, ओरिजिन जिसको आप लोग बोलते हैं या उत्पत्ति आप जिसको बोलते हैं या मूल स्थान आप जिसे बोलते हैं, ये मानते हैं महोबा। और महोबा कहाँ पड़ता है बच्चे? तो महोबा पड़ता है उत्तर प्रदेश में। तो ये अपना ओरिजिन कहाँ से मानते हैं, कहाँ से इनकी उत्पत्ति मानते हैं, आप बताएंगे महोबा। और महोबा कहाँ पड़ता है बच्चा पार्टी? महोबा आपको देखने को मिल जाता है उत्तर प्रदेश का, ठीक है। बांदा, ललितपुर, झांसी, यही आपको महोबा डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा, यहीं से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। और राजा कर्णदेव के बारे में आपने सुना होगा, राजा कर्णदेव की ये लोग पूजा करते हैं। तो पूछ सकते हैं कि भाई किसकी पूजा कर रहे हैं, तो आप बता देंगे कि कर्णदेव। अब कर्णदेव लिखना या महोबा लिखना इंग्लिश में मैंडेटरी नहीं है, आप लिख सकते हैं कि महोबा और कर्णदेव, ठीक है। इतने सारे पॉइंट क्लियर है भारिया जनजाति को लेके, ठीक है। हाँ, पांडुरना बना है, कौन से नंबर का बना है आपको पता होना चाहिए, सारी चीज़ें पता होना चाहिए। चलिए, अगर हम इनकी थोड़ी सी और बात करें तो ये अपने आप को कोलेरियन वर्ग, ये जो आपको परेशान कर रहे हैं ना, मैं एक दिन इन पे मतलब एक लेक्चर ले लूँगा, ये वर्ग क्या होते हैं। कोलेरियन वर्ग के अंतर्गत द्रविड़ियन समूह की ये शाखा है, तो किस समूह से संबंधित है आप बताएंगे? द्रविड़ियन समूह से संबंधित है और किस वर्ग की है? कोलेरियन वर्ग की एक जनजाति है, ध्यान रखना। अगर हम इनके फिजिकल फीचर्स की बात करते हैं तो बच्चे फिजिकल फीचर्स में आपको याद रखना है कि इनकी मीडियम हाइट यहाँ पर रहती है। फिजिकल फीचर्स में हाइट इनकी मीडियम आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। मध्यम हाइट होती है ना, तो बहुत छोटे होते हैं ना बहुत बड़े होते हैं। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि इनकी जो एवरेज हाइट होती है, एवरेज हाइट ये 5 फीट के आसपास आपको देखने को मिल जाती है, 5 से 5.2 फीट के आसपास देखने को मिलेगी, एवरेज हाइट है। और ये श्याम वर्ण में होते हैं। श्याम वर्ण का मतलब है कि बहुत काले नहीं होते हैं ये, है ना। आप इसको कह सकते हैं कि इनका जो कलर है ये इंडियन कलर है, ब्लैक नहीं है। जैसे हम सब लोग होते हैं ना भारतीय, उसी तरीके से होते हैं, ब्लैक कलर होते हैं। इनकी आइज़ बहुत छोटी होती हैं, आंखें बहुत स्मॉल होती हैं, काफ़ी छोटी छोटी आंखें आपको देखने को मिल जाती हैं, आंखें देखने को मिलेंगी, ध्यान रखना। और इनके जो हेयर होते हैं वो हेयर आपको करली देखने को मिलेंगे, घुंघराले बाल हमको यहाँ देखने को मिलते हैं। ये इनकी शारीरिक विशेषताएं हैं। शारीरिक विशेषताएं अगर आप भूल जाएं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बेटा। ऐप पर जो पॉलिटी है वो आपकी 28 से स्टार्ट हो जाएगी। अभी हमारा वो चल रहा है क्या, इथिक्स चल रहा है। इथिक्स थोड़ा सा हम पढ़ा के फ्री हो जाएंगे तो फिर हम आपको ये पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है भाई। चलो ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। हम लोग बात कर रहे हैं भारिया जो ट्राइब है, इस भारिया ट्राइब की। अब देखो भारिया जनजाति बच्चे, अगर हम इनकी सब ट्राइब की बात करें, उप जो जनजातियां हैं, तो इन सब ट्राइब को थोड़ा सा, अब अगर भारिया जैसी जो आपके पास ट्राइब्स हैं, अगर आप इनकी सब ट्राइब नहीं भी पढ़ते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आपका काम यहाँ पे चल जाता है। लेकिन फिर भी देख लीजिए, एक तो भूमिया है, भूमिया भारिया जैसी भूमिया, भूईहार, भूई भुईहार, पेडो, पेंडो या पेडो, ये तीन इनकी उपजातियां हैं, भूमिया, भुईहार और पेडो। बहुत भारी भरकम समस्या नहीं है, अगर नहीं भी होती है याद कोई दिक्कत नहीं है। देखो अब ये जो छोटी छोटी जातियां हैं ना, जनजातियां हैं, इनमें एक सिस्टम और आपको देखने को मिलेगा। आपसे पूछा जा सकता है कि इनके कितने गोत्र हैं, तो जो गोत्र हैं इनके गोत्रों की संख्या बताई गई है 51, बट जो परमिट है, परमिट या जो माने जाते हैं, जो मान्य हैं, उनकी संख्या 16 है। और इनके गोत्रों के नाम पशु पक्षियों के नाम पर, पर्वतों के नाम पर, पेड़ों के नाम पर रखे जा सकते हैं। बट अगर आपसे कोई पूछे, हमें तो सर ने एथिक्स, ठीक है कोई बात नहीं बेटा, जल्दी पढ़ाएंगे, जल्दी पढ़ाएंगे, नए बच्चों के लिए पढ़ाएंगे हम, आपको सब पढ़ाना है, सब पढ़ाना है, मैं हुई आप लोगों को पढ़ाने के लिए, ठीक है, हुई मैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए, तो आप परेशान यहाँ पर नहीं हो सकते बिल्कुल भी, ठीक है। चलिए तो इतना लिख लिया आप लोगों ने भारिया जनजाति के बारे में। बहुत सारी बातें आपको सीखना है बच्चे, बहुत सारी बातें आपको यहाँ पर सीखना है। हम इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं। अब देखो, अगर आप वस्त्र आभूषण की बात करते हैं कि सर क्या इनके आभूषण हैं, थोड़ा सा बता दीजिए बच्चे। अगर हम वेशभूषा की बात करते हैं, वेशभूषा को आप जो लिखना चाहें आप लिख सकते हैं, इनके आउटफिट्स लिख सकते हैं, ठीक है, क्या ये पहनते हैं वो। तो वेशभूषा में अगर हम सबसे पहले बात करेंगे पुरुषों की, पुरुष का मतलब है कि जो यहाँ पे मेल हैं, हम इन मेल की बात करते हैं, तो इनके द्वारा बच्चे एक तो पगड़ी पहनी जाती है, हैट आप जिसको कह देते हैं या सेफ्रॉन आप जिसको कहते हैं, पगड़ी जिसे हम लोग सर पे पहनते हैं ना, ठीक है, ये पहना जाता है। फिर आप पगड़ी के साथ में बच्चे आपको यहाँ पे याद रखना है कि पगड़ी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इंपॉर्टेंट मतलब हर किसी के लिए होती है जो पगड़ी पहनता है। धोती है ना, धोती आप जिसको कहते हैं, तो लोअर पार्ट यहाँ पे पहनी जाती है। तो पगड़ी और धोती इनके लिए दो इंपॉर्टेंट है। पगड़ी मतलब वही आपके पास, ठीक है, हाँ अभी आ जाएगा, सब आ जाएगा बेटा, परेशान ना हो, बिल्कुल परेशान ना हो, सब आपके पास आ जाएगा। एक धोती आपको देखने को मिलेगा और इसी के साथ में कुर्ता, क्या रहेगा बच्चे, कुर्ता यहाँ आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो कुर्ता भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग पुरुष की अगर बात करते हैं तो पुरुष में पगड़ी है, पगड़ी के साथ में धोती है और फिर आपको कुर्ता देखने को मिल जाता है। अगर हम महिला की बात करते हैं, जो महिला है, इस महिला की बात करते हैं या जिसे आप लोग फीमेल यहाँ पे कहते हैं, तो बच्चे यहाँ आपको याद रखना है कि इनके द्वारा एक साड़ी पहनी जाती है, इसको हम लोग सिंदरी बोलते हैं, सिंदरी या सिंदूरी आप लोग कह सकते हैं। सिंदरी साड़ी पहनी जाती है और सिंदरी साड़ी जो कि लाल रंग की होती है, रेड इन कलर आपको देखने को मिल जाती है। सिंदरी इनकी जो साड़ी पहनी जाती है उसका नाम है।
और ये लोग कोशिश करते हैं, जैसे एक ब्रेसलेट पहनती हैं महिलाएं, है ना, ब्रेसलेट पहनती हैं, और ये आयरन का होता है, आयरन, और ये प्रथा है, मतलब इनके द्वारा एक कड़ा पहना जाता है, कड़ा जो कि लोहे का होता है, और कौन पहनते हैं? महिलाएं। अनिवार्य है क्या? बिल्कुल अनिवार्य है। तो पुरुष पहनते हैं पगड़ी, ठीक है, धोती और कुर्ता। महिलाओं के द्वारा एक साड़ी यहाँ पे पहनी जाती है जिसे हम लोग सिंदरी साड़ी के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है, सिंदरी साड़ी के नाम से जानते हैं। ये लाल रंग की होती है, लोहा का कड़ा अवश्य पहनती है, मतलब ये इनके लिए मैंडेटरी है, आप इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए चलो, पगड़ी, धोती, कुर्ता आपके पास रहेगा, ठीक। अब साड़ी पहनती हैं बच्चे तो इसके साथ में जो ब्लाउज होता है वो भी पहना जाता है, ठीक है, जिसको ये लोग पोलका बेसिकली कहते हैं। गांव में आपकी दादी लोगों ने बोला होगा कि क्या ये, मतलब ये शब्द आपने शायद सुना होगा, बट फिर भी वस्त्र भूषा शायद नहीं पूछी जा सकती। बट भूमिया किसकी सब ट्राइब है? भारिया की। भूईहार किसकी है? भारिया की। और पेंडो किसकी है? पेंडो, पेंडो भी एक इसी की उपजाति है, ठीक है। फिर गोत्र इनके कितने हैं टोटल? 51 गोत्र हैं, 51। और कितने मान्य हैं? 16 हैं। और इनके जो गोत्र हैं वो सामान्यतः ट्री, जो पेड़ हैं, इनके पेड़ के आधार पर हैं। किसी का पेड़ के आधार पर होते हैं, किसी के एनिमल, किसी के जो केव्स हैं उनके आधार पर होते हैं। पर हमको गोत्र के बारे में नहीं पढ़ना है, जो चल रहे हैं वो बात। बच्चे देखो, अब आप एक बात समझ लीजिए ना कि हमने आपको पढ़ाया था कि 94% के आसपास जो ट्राइब हैं, ट्राइब ये स्टिल कहाँ है? स्टिल विलेज में है, गांव में है। और गांव के जो लोग हैं, आप अपने दादा दादी को देखिए, जैसे आपके दादा दादी हैं, पता नहीं, ठीक है, तो बच्चे मुझे नहीं पता कि आपके दादा दादी पहनते हैं नहीं पहनते। हमारे दादा दादी अभी भी वही वेशभूषा पहनते हैं। जैसे पुरुषों में लिखा रहता है कि वो धोती पहनते हैं, पगड़ी पहनते हैं, कुर्ता पहनते हैं, तो वो धोती कुर्ता ही पहनते हैं। मैंने कभी उनको पजामे में भी नहीं देखा। जो जीन्स और ये पैंट है ये तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। उनको धोती पहननी होती है, ऊपर अगर वो ब्लेजर, अपन जिसको ब्लेजर कहते हैं उनके लिए वो कोट होता है, जिसको हम लोग जैकेट कहते हैं उनके लिए वो बंडी होती है। मतलब वो उनका ट्रेडिशन है, वो उसको यहाँ पे लेके चलते हैं। हाँ, इंग्लिश में ऐसे ही लिख सकते हैं, सेम लिख सकते हैं बेटा, इंग्लिश में सेम लिख सकते हैं। जो ये सेम है मैं आपको नहीं लिखवाता हूँ, आप उसको वैसा का वैसा लिख सकते हैं, ठीक। चलो, इनके इंग्लिश वर्ड लिख सकते हैं बट कोई मतलब नहीं है, कोई सेंस नहीं है, ध्यान रखना।
लिख लिया है सबने, लिख लिया है? चलिए बच्चे, अगर एक क्वेश्चन और आप यहाँ से आपसे कोई पूछ सकता है कि इनके जो घर होते हैं, इस घर को क्या बोलते हैं? इनका निवास स्थान कहलाता है ढाना। ठीक है, इनका जो निवास स्थान है, निवास या आप इसको कह सकते हैं शेल्टर, आवास, ये कहलाता है ढाना। तो ढाना किससे संबंधित है आप बताएंगे? जो ढाना है, ये ढाना हमारी भारिया जनजाति से संबंधित है। किससे बना होगा बच्चे? जो लकड़ी है, लकड़ी से ही बना आपके पास होता है। यह एक वुडन हाउस होगा, यह एक लकड़ी का घर होगा ढाना, और इसमें भारिया जनजाति यहाँ पे रहते हैं। तो इनके निवास स्थान को क्या कहते हैं बच्चे? ढाना कहते हैं। ठीक है, ढाना कहते हैं, ध्यान रखना इस बात को। चलो भाई लिख लिया है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक बच्चे, चलिए अब हम लोग बात करते हैं सामाजिक जीवन की, सोशल लाइफ, सोशल लाइफ, सामाजिक जीवन। देखो सामान्यतः जो भारिया जनजाति है, यहाँ एक बात आपको देखने को मिलेगी, हर एक सोसाइटी आपके पास पैट्रिकल है, हर एक सोसाइटी आपकी पितृ सत्तात्मक है, ये तो आपको याद रखना है। पर जो महिलाएं होती हैं उनको भी इक्वल काम करना होता है हर एक जनजाति में, यहाँ भी आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, जो पटेल, एक आपको शब्द याद रखना है, पटेल, जो कि हर जगह आपको देखने को मिल रहा है बच्चे। पटेल, पटेल इनका हेड ऑफ the village होता है, हेड ऑफ the village, जो गांव है इस गांव का प्रधान आपको देखने को मिल जाता है पटेल। पटेल के साथ में बच्चे अगर आपसे कोई पूछेगा, पटेल देखो बच्चे हर जगह है, हर एक जनजाति में है। जब मैं इनका आर्ट एंड कल्चर आपको पढ़ाऊंगा तो एक बार इनको डिफ्रेंशिएट में यहाँ पे कर दूंगा, है ना, डिफ्रेंशिएट में यहाँ पे कर दूंगा कि किस में क्या आना है, किस में क्या नहीं आना है। ठीक है, क्लियर। चलो फिर हम लोग बात करते हैं भूमिका, भूमिका, ठीक, पटेल एक अधिकारी है, इसी तरीके से भूमिका भी एक अधिकारी आपके यहाँ पे देखने को मिलेगा, ध्यान रखना। फिर आपको पडियार एक अधिकारी देखने को मिलेगा। ये सब आपको नाम याद रखना है कि किससे संबंधित है। पडियार, पडियार, और फिर आपको याद रखना है कोटबार। कोटबार यहाँ बहुत बड़ा अधिकारी है, सारे जो कागजी कार्य हैं सब इसी को करना है। तो 1 2 3 4, और एक जो गांव के पर्सन होते हैं उस गांव के पर्सन को, एक व्यक्ति को भी शामिल किया जाता है इनकी पंचायत में। तो सामाजिक जीवन में आपसे कोई पूछ सकता है कि मुखिया कौन होता है, आप बताएंगे पितृसत्तात्मक समाज है, ठीक है। न्यूक्लियर फैमिली देखने को मिलेंगी, जॉइंट तो सामान्यतः न्यूक्लियर फैमिली मिलती है, जॉइंट फैमिली आपको बहुत कम देखने को मिलती हैं हमारी जो भारिया ट्राइब है, इस भारिया ट्राइब में, ठीक है। प्लीज़ लिख लीजिए बेटा, सबके कमेंट दिखते हैं, क्यों परेशान होते हैं कमेंटों को लेकर, ठीक। चलिए देखो, एक जगह है बिजौरा, बिजौरा ग्राम, और ये आपको देखने को मिलेगा तामिया, इस तामिया तहसील में। यहाँ एक जो जनजातीय आवासीय आश्रम स्थापित किया है, जनजातीय आवासीय आश्रम, और ये एजुकेशन से रिलेटेड है। एजुकेशन मतलब इनको शिक्षा मिलनी चाहिए। अब आप आवासीय को कैसे लिखेंगे, तो आप इसको लिख सकते हैं कि ट्राइबल रेजिडेंट आश्रम को आप लोग आश्रम लिखना चाहे लिख सकते हैं, तो हॉस्टल लिख दीजिए, हॉस्टल लिख दीजिए। और बिजौरा गांव का नाम है, बिजौरा, बिजौरा विलेज है, और ये किसके अंतर्गत आता है, तो तामिया तहसील में आपको देखने को मिल जाता है। मतलब हम इनको एजुकेटेड करने के प्रयास कर रहे हैं जिससे किसी भी तरीके की दिक्कत यहाँ पे नहीं आनी चाहिए, ठीक है, नहीं आनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। आर्थिक जीवन, आर्थिक, इकोनॉमिक लाइफ, इकोनॉमिक लाइफ। देखो वैसे तो ये लोग वन उपज पे ही रहते हैं, बट आपने देखा होगा कि सब लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं, सारी जनजातियां शिफ्टिंग कल्टीवेशन, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, जैसे हम लोग बोलते हैं स्थानांतरित कृषि, है ना, स्थानांतरित कृषि कहते हैं, इस बात का ध्यान रखना, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। जैसे हम लोग बोलते हैं धाइया, ठीक। बांस शिल्प, बांस शिल्प मतलब बैम्बू जो आर्ट है वो इनका फेमस है, बैम्बू आर्ट, बांस शिल्प है, बांस के सामान बना के बेच के अपना जीवन यहाँ पे चला रहे होते हैं, ठीक है भाई, लिख लिया सबने।
चलिए प्लीज़ लिख लें जल्दी जल्दी, लिख लिया है? मैं ड्राइव करते क्लास ले रही हूँ। ड्राइव करते क्लास नहीं लेना चाहिए बच्चे, ये जीवन बहुत कीमती है। क्लास तो आप बाद में भी देख सकते हैं, अगर आपको अभी देखना है तो आप बच्चे कोशिश करिए कि साइड में लगाकर, रोड साइड लगा के आप जिससे भी हैं, बाइक से हैं, कार से हैं, देख लीजिए। क्लास अगर इम्पोर्टेंट है तो सफ़र को रोक दीजिए, और अगर सफ़र इम्पोर्टेंट है तो क्लास को रोक दीजिए। किसी एक चीज़ को आपको रोकना पड़ेगा, वो ज़रूरी है। और ये यहीं से मतलब नहीं है, ज़िंदगी के हर मुकाम पे, हर पड़ाव पे ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। आपको पता होना चाहिए कि आप जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, इसके परिणाम आपके पास क्या होंगे। जब आप लोग एथिक्स को पढ़ते हैं, केस स्टडी पढ़ते हैं, तो वही चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं कि आप जो भी कर रहे हैं आपको उसके परिणामों के बारे में सोचना चाहिए, और परिणामों के फिर जो परिणाम होंगे उसके बारे में आपको सोचना चाहिए, तो तब जाके आप चीज़ें यहाँ पे करना स्टार्ट करें। ठीक है भाई, हो गया है। चलो अब हम लोग बात करते हैं इनके रिलीजियस लाइफ की। रिलीजियस, देखो रिलीजियस होते हैं काफ़ी सारे, मतलब धार्मिक तो हैं ये, ठीक, धार्मिक है। धार्मिक है तीन चीज़ों पर पहले आप लोग ध्यान दीजिए। सबसे पहले तो बच्चे आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि इनके द्वारा जो दिवाली है, दिवाली या दीपावली, इस दिवाली को सेलिब्रेट किया जाता है, सेलिब्रेट करते हैं। आपने एक कथा का सुना होगा जनरली, सत्य नारायण भगवान की कथा। हम लोग अभी तक किसी भी जनजाति में नहीं पढ़े, लेकिन यहाँ पढ़ा हुआ है कि जो सत्यनारायण जी की कथा होती है ना, ये होती है, बहुत दिनों से नहीं सुनी है मैंने, बट पहले होता था, है ना, सत्यनारायण कथा इनके द्वारा यहाँ पे कराई जाती है, इस बात का ध्यान रखना। और तीसरी चीज़ आपको याद रखना है, देखो साज जो है ना, साज जैसे हम लोग बोलते हैं साल ट्री, साल ट्री, बच्चे इनके द्वारा ना इसकी रूट की पूजा की जाती है। साल ट्री की क्या पूजा कर रहे हैं? जड़। जड़ को आप क्या कहते हैं सर? रूट। रूट की पूजा कर रहे हैं, जड़ की पूजा कर रहे हैं। अरे सर साल तो हमने कहीं और पढ़ा था ना, हाँ साल हमने कहीं और पढ़ा था, साज वृक्ष की पूजा कोई और करता है, ठीक, बताएं कौन करता है, बताएं कौन करता है। कोई बात नहीं बच्चे, लेट होना चलेगा, ठीक। देखो जो पत्तियां है ना, पत्तियां, पत्तियां या जिसे आप लोग बोलते हैं लीफ, लीफ, इसकी पूजा करते हैं बच्चे कौन? बैगा। जो बैगा होते हैं ना, इन बैगा के द्वारा पूजा की जाती है पत्तियों की, रूट की पूजा करते हैं। रूट पूजा जाता है किसके द्वारा? रूट का मतलब होता है जड़। जड़ को कौन पूजते हैं बच्चे? तो ये पूज रहे हैं आपके भारिया। दिवाली सेलिब्रेट करते हैं? यस सर, बिल्कुल करते हैं। सत्यनारायण भगवान की कथा, हाँ यहाँ पर भी होती है। साज जो साल का वृक्ष है उसकी पूजा करते हैं, उसमें आपको याद रखना है रूट को यहाँ पर पूजा जाता है, ठीक है, रूट को पूजा जाता है। देखो एक नाम आप यहाँ पे लिखेंगे, बड़ा देव या बड़ा देव या बूढ़ा देव, बड़ा देव या बूढ़ा देव, इनके सबसे प्रमुख देवता यहाँ पे माने जाते हैं, सबसे प्रमुख देवता हैं बड़ा देव या बूढ़ा देव, ध्यान रखना, प्रमुख देवता। ठीक, लिख देता हूँ कि मेन गॉड ऑफ भारिया। बड़ा देव को आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है, इसको आपको याद रखना है, ये इनके प्रमुख हैं। ठीक, ये ग्राम देवता कहलाते हैं, ग्राम देवता, सॉरी ग्राम देवता, village of God, of God. चबूतरा आपने देखा होगा, एक जो जगह हम लोग बनाते हैं वो जगह बना देते हैं इनको रहने के लिए, ठीक है। और जो लाल रंग की मुर्गी चढ़ाई जाती है, ऐसा कुछ है कि इनको लाल मुर्गी चढ़ती है, ठीक। चलिए, तो सबसे पहले कौन है आपके पास? बड़ा देव हैं, गांव के प्रमुख देवता हैं, और इनका काम क्या है? प्रोटेक्शन ऑफ विलेज, प्लीज लिख लें, प्रोटेक्शन ऑफ विलेज इनका काम है, ठीक है। बूढ़ा देव या बड़ा देव, ठीक है। मुंडवा, मुंडवा बाबा, ठीक, गांव की परेशानी दूर करते हैं, परेशानी दूर, ठीक है, प्रॉब्लम्स सॉल्वर ऑफ विलेज। इनका प्लेस होता है बाउंड्री, जो सीमा है गांव की, उस सीमा पर आपको देखने को मिल जाते हैं कौन? मुड़बा देव, मुंडबा देव है ना, मुंडबा या मुड़बा, मुंडवा बाबा बाबा, ठीक है। ये मेघनाथ की पूजा भी की जाती है, मेघनाथ भी इनके द्वारा पूजा जाता है। क्या मेघनाथ की पूजा करते हैं? यस, मेघनाथ पूजा जाता है। अब कोई पूछेगा जो हरदौल है, इन हरदौल की पूजा भी की जाती है। आप लोगों ने हरदौल बहुत बहुत सुना होगा, हरदौल बाबा की भी ये पूजा करते हैं। मेघनाथ को भी पूजा जाता है। और हरदेल परेशानी मतलब संकट, जैसे कोई लड़ने आ गया है, कोई अटैक करने आ गया है, कोई दिक्कत आ गई है, उन दिक्कतों को दूर करने वाले व्यक्ति हैं। मतलब आप इनको प्रोटेक्टर कह सकते हैं कि भैया ये, मतलब आप इनको आर्मी की तरह कह सकते हैं कि ये आर्मी है, ठीक। एक है भीमसेन देवता। अभी मैं सारी चीज़ आपको बता देता हूँ जो भी आपको दिक्कत हो। भीमसेन, इनको कृषि का देवता माना जाता है, कृषि या एग्रीकल्चर के हम गॉड इनको मानते हैं। चलो, हाँ हरदौल वही है बेटा, हरदौल बात। दो शब्द हैं, एक है भूमिका, भूमिका लिख दिया मैंने इसको, भूमिका लिखना, भूमिका। भूमिका है बच्चे आपके पास, ये तंत्र मंत्र वाला है, ये तंत्र मंत्र पढ़ता है। और एक है गुनिया, गुनिया ये औषधि लेके आता है, मेडिसिन या औषधि। तो भूमिका और गुनिया दो इनके यहाँ पे इंपॉर्टेंट लोग हैं, एक तंत्र मंत्र करता है और एक चलो भाई प्लीज़ लिख लीजिए जल्दी से, बहुत सारा लिख दिया मैंने एक ही पेज पर, पूरा इनका रिलीजियस, पूरा रिलीजन यही हमने कर दिया। मेघनाथ, हरदौल, बड़ा देव या बूढ़ा देव आप इनको कहते हैं। फिर आपके पास मुड़वा बाबा आ जाते हैं, ग्राम की परेशानी को दूर कर रहे होते हैं, संकटों को दूर करते हैं, ठीक है। बैगा साज वृक्ष की पूजा करते हैं, क्या पत्तियां, लीफ, और जो आपके भारिया हैं ये जड़ की पूजा करते हैं, सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं, दिवाली को भी ये सेलिब्रेट यहाँ पे कर रहे होते हैं। तंत्र मंत्र, ठीक है, भूमिया और गुनिया है आपके पास, मेडिटेशन, औषधि के देवता, ठीक है भाई। चलो अब हम लोग बात करते हैं इनके यहाँ पे जो मैरिज अफेयर्स हैं, विवाह की बात करते हैं। विवाह प्रणाली, विवाह प्रणाली बच्चे, अगर विवाह प्रणाली की आपसे कोई बात करता है तो सेम ट्रेडिशन है, सेम ट्रेडिशन है कि जो लड़का है किसी को लड़की के घर जाना होता है, ठीक है, ब्राइड ग्रूम, मतलब यहाँ ऐसा नहीं चलता कि लड़की जा रहे हैं लड़के के घर, लड़के को जाना होता है लड़की के घर, ठीक है, ध्यान रखना। और <clears throat> हरदौल भात कौन किसके काम आते हैं, हरदौल बाबा कौन किसके काम आते हैं, मतलब सर गुनिया तंत्र मंत्र करता है, मैंने क्या लिखा है, भूमिया तंत्र मंत्र और गुनिया औषधि। अच्छा आप सही बता रहे हैं क्या? प्लीज़ एक बार इसको चेक कर लेंगे, मतलब अगर होगा तो मैं आपको सही करा दूंगा, परेशान मत होना, ठीक। अगर होगा तो मैं आपको सही करा दूंगा, don't worry, परेशान नहीं हो, मैं कभी भी गलत आपको नहीं पढ़ाऊंगा, ध्यान रखना, ठीक। चलो मिठुआ, मिठुआ, मिठुआ क्या है सर? एक डांस है, एक नृत्य है। कब होता है? जब ये मैरिज प्रपोजल लेके जाते हैं तब, शादी के प्रस्ताव के समय।
के समय इसको लेकर जाते हैं। अब इनके पास जो विवाह के प्रकार हैं, टाइप हैं, आप इनको भी देख लीजिए, ये बड़े सरल होते हैं सबके प्रकार। काफ़ी सारे प्रकार हैं सर, कौन कौन से हैं देखो। जनजातियों के जो मैरिज हैं लगभग सबकी, बहुत लेट हो गया मुझे बेटा, बहुत ही ज़्यादा लेट हो गया, ठीक है, बहुत ही लेट हो गया, बहुत लेट हो गया, ठीक। मंगनी विवाह, इसको प्लीज़ डिमांड मत लिख देना, डिमांड मैरिज, आप इसको मंगनी ही लिखेंगे, मंगनी विवाह। फिर एक चलता है लमसेना, लमसेना तो आपको पता चल चुका है अब, ठीक। फिर आपको देखने को मिलेगा राजीबाजी, राजीबाजी, और एक रहेगा आपके पास विधवा विवाह, विडो मैरिज। ये आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी, मंगनी विवाह, लमसेना विवाह, राजीबाजी और विधवा विवाह, ये विवाह के कुछ प्रकार हैं। ये मैरिज। सर शमशान 2024-25 में unit 10 आप भी पढ़ाओगे? क्या हो गया क्रेजी गेमिंग, समझ में नहीं आ रहा है क्या बच्चे? समझ में नहीं आ रहा है तो आप बताएं, अगर कोई दिक्कत है तो आप बताएं। चलो ठीक है, देखो आप सारे बच्चे जानते हैं मंगनी का मतलब वही है कि ये सबसे बेस्ट माना जाता है इनमें, ये सर्वश्रेष्ठ आपके पास वही है कि घर जाते हैं प्रपोजल लेके, घर जाना, ठीक है, और फिर पानी मांगते हैं, पानी मांगते हैं घर के बाहर बैठ के, इनके द्वारा वाटर मांगा जाता है। अगर शाम तक पानी मिल जाता है, मतलब इनके पास चॉइस रहती है कि अगर इवनिंग तक इन्होंने पानी दे दिया, अगर पानी दिया शाम तक तो विवाह माना जाता है पक्का, और अगर नहीं देते हैं तो फिर हम इसको क्या करते हैं, हटा देते हैं। ठीक, वही है बेटा, सेम है, सेम है, सेम है। घर जाना, यहाँ पानी मांगते हैं। अब पूछ सकता है पानी किस में मांगते हैं, पानी इसमें मांगते हैं। और मांगने का मतलब होता है बच्चे कि इनको पैसा देना पड़ता है, पैसा, ठीक है, किसको, लड़की को, लड़की के घर वालों को, लड़के वालों को। लमशना आपको पता है कि लड़का जाता है कहाँ, जो लड़का है ये चला जाता है, लड़की घर रहता है, तब तक रहता है जब तक उसका पैसा नहीं चुक जाता। राजी बाजी, लड़का लड़की अपनी पसंद से शादी कर लेते हैं, राजी बाजी है। और विधवा विवाह जनरली जो विडो होती हैं उनकी शादी यहाँ पे कर दी जाती है। हाँ, दुनिया तंत्र मंत्र करता है, ठीक है, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। अब जनजातियाँ तो जनजातियाँ हैं बच्चे। यहाँ पानी मांगा जाता है, अगर घर से बाहर पानी नहीं देते। सर एमपी की सीरीज शुरू कर दो बच्चे। चलिए देख लिया है, ठीक है। नहीं नहीं, इतना नहीं आएगा बच्चे, इतना नहीं आएगा, ऐसा नहीं आएगा। तो सिंपल सा पूछेंगे कि इनमें से किसका संबंध किससे है। मैं जब इनकी आर्ट एंड कल्चर की क्लास आपके सामने लूँगा तो हर एक जनजाति का एक एक स्पेसिफिक स्पेसिफिक आपको बता दूंगा। फिर भी अगर ऐसा पूछा जाए कि लमसेना विवाह किस किस में होता है, तो लगभग हर एक जनजाति में होता है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है।
अगर कोई प्यासा गया हो, बेटा प्यासा होने का मतलब नहीं है, प्यासा होने का मतलब नहीं है, ये है कि वो एक ट्रेडिशन है, एक प्रथा है, उस प्रथा है। <laughs> सब कुछ नहीं पढ़ा सकता ना बच्चे में, सब कुछ नहीं पढ़ा सकता, सिर्फ लिमिटेड चीज़ें ही पढ़ा सकता हूँ, नहीं तो फिर क्या होगा। चलो ठीक, लिख लिया है सबने, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो एक है भड़म नृत्य, नृत्य जिसे आप लोग कहते हैं डांस, भड़म नृत्य। तो पहला क्वेश्चन ये बनेगा कि भड़म नृत्य का संबंध किससे है? आप बता देंगे जो भड़म नृत्य है इसका संबंध बच्चे आपको देखने को मिलेगा हमारी जो भारिया जनजाति है इससे, ठीक है। चलिए, विवाह के अवसर पर होता है, विवाह अवसर पर जो मैरिज प्रैक्टिस होती है या शादी के टाइम पर आपको देखने को मिल जाता है, पुरुषों के द्वारा किया जाता है, पुरुषों द्वारा जो मेल होते हैं वो मेल इसमें करते हैं, और ये फुल नाइट चलता है, फुल नाइट मतलब रात भर ये चलता है। तो आपसे कोई पूछ सकता है कि जो भड़म नृत्य है इसका संबंध किससे है? आप बताएंगे भारिया जनजाति से, ठीक है, भारिया जनजाति से आपको देखने को मिल जाता है। पुरुषों द्वारा इसको किया जाता है, फुल नाइट, रात भर इसका आयोजन आपको देखने को मिलेगा, रात भर यहाँ पे चलता है, ध्यान रखना। चलिए फिर आपसे कोई पूछ सकता है सर एक और आपने पढ़ा होगा भड़म के अलावा एक होता है सैला नृत्य, सैला, और यहाँ जो सैला नृत्य आपके पास है वो महिलाएं करती हैं, ठीक है, महिलाओं द्वारा, मतलब जो विमेंस होती हैं ये इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। पर एक मेल होता है, मेल को प्ले ढोल, ढोल एक पुरुष होता है और पुरुष के द्वारा पुरुष इसमें ढोल बजाता है, ढोल बजाता है और महिलाएं डांस कर रही होती हैं। तो सैला और भड़म ये दोनों आप भारिया जनजाति से यहाँ पे याद रख सकते हैं, ठीक है, ये आप भारिया जनजाति से इनको रिलेट कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा।
ठीक है। चलिए, अहिराई है एक दीपावली के अवसर पर होता है अहिराई, ये तो हम सब जानते हैं कि अहिराई है तो ये दीपावली के समय पर होगा। अहिराई वो गोवर्धन जो हम लोग यहाँ पे देखते हैं उस समय ये डांस करते हैं पूजा के अवसर पर, ठीक है। और जो गौंड करते हैं सुआ, ठीक है, सैला सुआ, और वो सारे डांस भी इनमें आपको देखने को मिल जाते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कर्मा, सैला, सुआ। ढोल और टिमकी, इनके इंस्ट्रूमेंट्स आपसे कोई पूछेगा भारिया जनजाति के, तो ढोल और टिमकी आपको देखने को मिल जाते हैं इंस्ट्रूमेंट। अब ये होते क्या हैं, आप परेशान ना हो, बस याद रख लें एक ढोल बजाया जाता है, एक टिमकी बजाई जाती है। हाँ ठीक है भाई, I hope कि यहाँ तक सबको क्लियर हो गया होगा। इसमें किसी बच्चे को यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, किसी बच्चे को यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ऐसा मैं मान सकता हूँ। तो हमने जो भारिया जनजाति है लगभग बच्चे इसके बारे में सारी चीज़ें आपके यहाँ पे बता दी हैं, थोड़ा बहुत आपके पास रह सकता है, ठीक, तो प्लीज़ उसको लेके आप लोग परेशान ना हों बिल्कुल भी। चलिए तो बच्चे भारिया में लगभग हर एक चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ऐसा मैं मान सकता हूँ। ये सबसे पहले हमने इनकी उत्पत्ति आपको बताई, उत्पत्ति कहाँ से होती है, बाहर ढोने वाले से होती है, वन who carry wait, और मजदूरी का काम कर रहे होते हैं सामान्यतः। ऐतिहासिक हिस्टोरिकल अपने आप को जो पांडव हैं इन पांडव से रिलेटेड यहाँ पे मान रहे होते हैं, ध्यान रखिएगा। और जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन, भौगोलिक विस्तार हमने आपको बता दिया कि साउथ ऑफ एमपी में आपको देखने को मिलेंगे, जो दक्षिणी मध्य प्रदेश है यहाँ आपको देखने को मिलेंगे। और इस दक्षिणी मध्य प्रदेश की हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली आपको देखने को मिल जाते हैं बच्चे कहाँ, जो हमारा एक जगह आपको देखने को मिल जाती है पातालकोट, ठीक है, यहाँ छिंदवाड़ा में, ठीक है, ये भूरू घास करके एक इनका बाण था, उससे संबंध है। फिर हमने इनका मैप आपको बता दिया कि भाई ये भारिया जनजाति यहाँ पर है, ये पूरा एरिया बता दिया, सतपुड़ा, नर्मदा रिवर घाटी, उज्जैन है, महोबा उत्तर प्रदेश है, कर्णदेव को मानते हैं, तामिया तहसील है, यहाँ ये सेंट्रलाइज है, प्लेस पातालकोट है, यहाँ बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। पांडुरना छिंदवाड़ा से अलग होकर बना है, ये भी हमने आपको सिखाया, जबलपुर, मंडला, होशंगाबाद में आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। फिर हमने थोड़ा सा देख लिया था कि ये एग्रो पार्क आपको देखने को मिल जाता है। कोलेरियन वर्ग से हैं, द्रविड़ीय समूह है। फिजिकल कैरेक्टर की बात करते हैं तो एवरेज हाइट है, श्याम वर्ण है और आई बहुत छोटी होती है, हेयर बहुत कर्ली होते हैं और वही सारी कहानी आपको देखने को मिल जाती है। फिर हमने आपको बताया कि इनका जो निवास स्थान है, घर है, आप उसको ढाना कहते हैं, ढाना ध्यान रखना। वेशभूषा में है, पुरुष पगड़ी धोती कुर्ता पहनते हैं, महिलाएं जो हैं वो सिंदरी साड़ी पहनती हैं, साड़ी जिसे आप लोग कहते हैं, लाल कलर की होती है, और एक ब्लैक ब्रेसलेट पहनते हैं आयरन का, एक कड़ा पहना जाता है लोहे का महिलाओं के द्वारा। फिर उपजाति आदि बच्चे कौन सा है, एक तो भूमिया, भुइयार और पेडो। गोत्र हैं इनके पास 51, अभी एक्सेप्टेड हैं कितने, 16, ध्यान रखना। और पेड़ों के आधार पर इनके गोत्र यहाँ पे रखे जाते हैं। फिर आगे जाके हमने देखा कि जो बेसिकली आपसे कोई पूछ सकता है कि बिजौरा एक गांव है तामिया तहसील में, बिजौरा गांव में हमने जनजातीय आवासीय आश्रम स्थापित किए हैं, ट्राइबल रेसिडेंटल हॉस्टल आप इसको कह सकते हैं, आश्रम कह सकते हैं, जो एजुकेशन देंगे किसको, भारिया जनजाति के लोगों के लिए। आर्थिक जीवन की बात करते हैं तो ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं, जिसका नाम आपके पास क्या है, धाइया है, ध्यान रखना। क्या कहते हैं बच्चे आप इसको, धाइया के नाम से यहाँ पे जाना जाता है। और ये प्रैक्टिकल सोसाइटी से संबंधित है, पितृसत्तात्मक है। पटेल है जो हेड ऑफ the village होता है, भूमिका है, ये सब इनके असिस्टेंट यहाँ पे काम करते हैं। कोटवार बच्चे जो है ये कोटवार के द्वारा पूरे जो ऑफिशियल वर्क हैं ये ऑफिशियल वर्क यहाँ पे किए जाते हैं। जितनी भी कागजी कार्रवाई है सारे के सारे कौन करेगा, कोटवार करेगा, ठीक है। फिर हमने रिलीजियस लाइफ की बात करी तो दिवाली को मनाते हैं, सत्यनारायण भगवान की कथा करते हैं, साल के वृक्ष की जड़ों की यहाँ पे पूजा करते हैं, ध्यान रखना। और जो पत्तियां हैं ये पत्तियों को पूजते हैं कौन, बैगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर हमने देवताओं के बारे में बात की बच्चे, तो भीमसेन कृषि के देवता हैं, एग्रीकल्चर के देवता हैं। मेघनाथ की पूजा करते हैं, हरदौल की पूजा करते हैं, शादी से रिलेटेड हैं ये भी। बड़ा देव या बूढ़ा देव प्रमुख दिखता है, गांव के देवता हैं, लाल मुर्गी चढ़ाई जाती है, प्रोटेक्शन ऑफ विलेज ये करते हैं। मुंडबा बाबा ग्राम की परेशानी, मतलब अगर कोई अटैक यहाँ पे कर रहा होता है तो चीज़ें आपके यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। विलेज के हैं और प्लेस इनका बाउंड्री होता है, सीमा आपको देखने को मिल जाती है। भूमिका मैंने आपको बताया, तंत्र मंत्र और गुनिया हमने आपको बताया, ये औषधि यहाँ पे कर रहे होते हैं। और फिर भीमसेन कृषि के देवता है। फिर आगे हमने पढ़ा शादी के बारे में, लड़का के घर जाना होता है, लड़की घर जाना होता है लड़के वालों को। पैसा यहाँ भी चलता है, ध्यान रखना। मतलब कितनी अच्छी बात है कि जिस दहेज को हमारी सोसाइटी शो ऑफ के नाम से जानती है कि हमने 2 करोड़ दिए, एक आप कुछ बन जाइए, कल आप में से बहुत सारे बच्चे कुछ बनेंगे, तो फिर उनके अंदर ये एथिकल वैल्यूज़ ये सब एक दिन समाप्त हो जाएगा और सिर्फ पैसे पे बात होगी कितना पैसा हमको यहाँ पे मिल रहा है। और लड़की वाले भी उसी चीज़ को प्रायोरिटी करते हैं, दहेज देना एक शान का प्रतीक माना जाता है। जबकि यहाँ देखा जाता है कि लड़के का क्या लड़के वाले को देना होता है, लड़की वाले को पैसा, तो वो चीज़ एक ठीक भी है, ठीक है, मतलब उसको हम ठीक नहीं कहेंगे। वो पहले ट्रेडिशन था, ट्रेडिशन इस तरीके से था कि क्या लड़का कैपेबल है, क्या काम कर सकता है या नहीं कर सकता है, वो एक तरीका था बस, ठीक है। तो बच्चे ये प्रकार है आपके पास। इसमें मंगनी विवाह सबसे इंपॉर्टेंट है। घर जाना होता है, पानी मांगते हैं और अगर ये पानी नहीं देते हैं तो फिर ना हो जाता है, देते हैं तो फिर हो जाता है। मतलब दुल्हन ढूंढाई करके एक रस्म होती है, अगर पानी दे देते हैं तो फिर लड़की को ढूंढते हैं, लड़की कहाँ है, पूरे घर में उनको ढूंढना होता है या उस मोहल्ले में उनको ढूंढना होता है लड़की कहाँ चली गई है। लमशना विवाह आप लोग जानते हैं कि अगर पैसे नहीं होते लड़के वालों के पास तो लड़का चला जाता है घर रहने के लिए लड़की के घर। हर एक जनजाति में लमशना विवाह आपको देखने को मिलेगा, ध्यान रखना। फिर है राजीबाजी, लड़का लड़की अपनी पसंद से शादी कर लेते हैं। और एक है विधवा विवाह, अगर विडो कोई हो जाती है तो उनको शादी करने का यहाँ पे अधिकार है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई।
चलिए, तो ये आपकी भारिया जनजाति की कुछ और चीज़ें हमने आपको दिखाई। बड़ा नृत्य है, विवाह के अवसर पर किया जाता है, मैरिज पुरुषों के द्वारा किया जाता है, मेल के द्वारा किया जाता है। फुल नाइट यहाँ पे करते हैं, रात भर। इंस्ट्रूमेंट ढोल टिमकी बजाया जाता है। सैला महिलाएं करती हैं, सैला महिलाओं के द्वारा, और मेल होते हैं जो ढोल यहाँ पे बजा रहे होते हैं। अहिराई भी यहाँ पे की जाती है दिवाली के टाइम पर, ठीक है। कब करते हैं? दिवाली के टाइम पर आपको देखने को मिल जाता है। अच्छा, सहरिया जनजाति के बारे में बहुत कुछ नहीं पढ़ पाएंगे क्योंकि मुझे 6 बजे फिर क्लास लेनी होती है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा सहरिया बता देता हूँ, ठीक है। जो सहरिया है, इस सहरिया के बारे में कुछ बातें आपको बता देते हैं, पर ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ाएंगे, कल जब आपकी क्लासेस स्टार्ट करेंगे उसमें आपको बता देंगे। तो सहरिया आप देख लीजिए बच्चे, इसका एक बहुत सिंपल सा मतलब होता है कि ऐसा बोला जाता है कि शेर के साथ सोने वाले लोग, शेर के साथ साथ रहने वाले, मतलब one who live with lion, आप उनको क्या कह देते हैं? सहरिया कह देते हैं, सहरिया, ठीक है, ध्यान रखना। सहरिया कौन है? जो शेर के साथ रहते हैं, आप उसको सहरिया यहाँ पे कहते हैं। प्लीज इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक। इनका रिलेशन ये अपने आप को सबरी से कनेक्ट करते हैं। जो सबरी है रामायण काल में सबरी, तो इन्होंने अपना संबंध जो सबरी है इस सबरी से बताया हुआ है कि यहीं से हमारी शुरुआत हुई है। तो रामायण काल के ये हैं, है ना, रामायण काल से अपना रिलेशन बता देते हैं। तो one who live with so गई बच्चे, लास्ट डेट चली गई बेटा, लास्ट डेट जा चुकी है, अब कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए, ये भीलों से, भील को अपना बिरदर मानते हैं, बिरदर भाई, ये कहते हैं हम भीलों के छोटे भाई हैं, हम भीलों के छोटे भाई हैं, शेर के साथ रहने वाले जो लोग हैं वो। अगर यही इनकी उत्पत्ति को लेके ज़्यादा बातें यहाँ पे नहीं है। अगर हम इनके सेंट्रलाइजेशन की बात करें कि कहाँ ये सेंट्रलाइज हैं या कहाँ पर ये विस्तारित हैं बच्चे, तो आप देखेंगे कि उत्तरी मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिल जाते हैं। उत्तरी मध्य प्रदेश इनका सेंट्रल रीजन आपको देखने को मिल जाता है, नॉर्थ एमपी, उत्तरी Madhya Pradesh, north MP, north MP, north MP की बात करते हैं बच्चे, दो चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखना है। एक तो सेंट्रल इंडिया प्लेट्यू इसके अंतर्गत कंसीडर होता है, दूसरा प्लेट्यू ऑफ मालवा इसके अंतर्गत कंसीडर हो जाता है, प्लेट्यू ऑफ मालवा। और समहाउ ये आपको बुंदेलखंड प्लेट्यू में भी देखने को मिल जाते हैं। जो बुंदेलखंड प्लेट्यू है, इस बुंदेलखंड प्लेट्यू के अंतर्गत भी आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ ये सेंट्रलाइज हैं। जिले आप लोग लिख सकते हैं कि बच्चे जैसे आपका अशोकनगर है, अशोक नगर, ठीक है, गुना, गुना, शिवपुरी, शिवपुरी, ग्वालियर, भिंड, ग्वालियर, भिंड। कुछ लोग कहते हैं रायसेन, विदिशा में भी आपको देखने को मिल जाते हैं, रायसेन, विदिशा, सागर, इन जिलों में आपको देखने को मिलेंगे। अब एक दिक्कत है बच्चे, इनके केंद्रीकृत को लेकर ना दो अलग अलग मत हैं। कुछ लोग कहते हैं ये शिवपुरी में सेंट्रलाइज हैं, शिवपुरी में। कुछ किताबों में मिलता है कि इनकी जो केंद्रीकृत व्यवस्था है वो शिवपुरी में है, और कुछ लोग कहते हैं कि जो शिवपुर है शिवपुर में ये सेंट्रलाइज हैं। तो प्लीज़ इसको लेकर आप थोड़ा सा अपने माइंड में रखिएगा कि पेपर में दोनों में से जो एक आ जाए एक लगा के आना है, दोनों आ जाएंगे तो आप सबको पता है कि मालिक है ये। ठीक, चलिए, तो ये हम जो सहरिया हैं इन सहरिया के बारे में आपको बता रहे हैं। थोड़ा सा हमारे यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का इशू हो गया है। चलिए ठीक, देख लिया, हाँ ठीक है, ठीक है, देख लिया है सब लोगों ने, बहुत अच्छी बात है। देखो इनके जो सब ट्राइब हैं, सब ट्राइब ये देखो कैसी है, एक है सबर, एक है सबर और एक है सौर, ये इनकी उपजातियां हैं। सबर, सबर और सौर, ये इनकी उपजातियां हैं। सब ट्राइब आपको देखने को मिल जाती हैं। ठीक है, एक शब्द आपने पढ़ा होगा सहराना, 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 वो इनका मोहल्ला होता है, इनका मोहल्ला या आप इसको कह सकते हैं इनकी कॉलोनी को आप लोग क्या कहते हैं, सहराना कहते हैं। तो इतनी सारी बातें आज हम सहरियाओं के बारे में थोड़ा सा सीख लेते हैं। कहाँ जा रहे हैं बच्चे, क्यों thank you thank you लिखने लगे हुए हैं?
चलिए ठीक है, तो सॉरी फॉर that, थोड़ा सा इलेक्ट्रिसिटी इशू है, मुझे इतना ही यहाँ पे रुकना पड़ेगा। मैंने सहरिया भी आपके यहाँ पे बता दिया है थोड़ा सा, कल जब हम दूसरी क्लास पढ़ेंगे अदर जनजातियों में तो उसमें इसको और यहीं से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। चलो तो प्लीज़ खुश रहें, मस्त रहें और बेहतर तरीके से पढ़ाई करते रहें, है ना। देखो ये है आपके सामने thank you वाली स्लाइड, आप जाएँ बढ़िया पढ़ाई करें। और हमने भारिया को पढ़ लिया है और भारिया के साथ में जो सहरिया है, इस सहरिया के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सिखा दी है, ठीक है। Have a nice time, good day.